नियूजबन इंधिया पार डियूपटी सियम ब्रजेश पाठाक एक्सक्लोजब आपको दिखाते हैं नियूजबन इंधिया पार बोले डियूपटी सियम ब्रजेश पाठाक लखीमपुर की घटना बेहत दुखद है सरकार ने घटना को गंभीरता से लिया है तो इसके साथी सरकार फीडिस परिबार के साथ खड़ी है, एडीजी और बाकी अपसर मौके पर मौझूद है, मामले को पॉस्ट्रेक कोच मिले जाएंगे, कठोर से कठोर सजा, जल्द से जल्द दिलाएंगे, न्याय दिलाने के लिए हम काम कर रही हैं तो डिप्टी सियम ब्रजेश पाठक नहीं, ये बाते कहीं एक्स्क्लूजिव नीजित्वान इंडिया से इस पूरी घटना को लेकर हमारे साथ हैं डिप्टी सियम ब्रजेश पाठक, सर्ज जिस तरीके से घटना हुई है, लखीमपूर खीरी की उस घटना को लेकर सरकार पूरी तरीके से अक्टिव है, लेकिन इस घटना को लेकर क्या कहना चाहेंगे, दो बहने और छे आरूपी पीडिता की मा का एक आरोप है कि जो शिकायत हुई, वो करीब चार घंटे पहले की गई थी, लेकिन पुलिस ने देरी की सरकार जहां पूरी तरीके से अक्टिव है, चाहे वो आई जी हो, खुद एड़ी जी एलो हो, मोके पर पहुचे हैं और लगातार मामले भी आगे बढ़ाया जा रहा है, लेकिन विपक्च लगातार सवाल खड़े का रहा है, आप विपच्च का काम अपना काम है, मैं यही क कोट में ले जाएंगे और शिगरे नियाए दिल जाएंगे, बिल्कुल, यह है अप्तर प्रदेश के डिप्टी सीएम बर्जेस पाठक जो बता रहे हैं, पूरे मामले को फास्ट्रेक कोट में लेकर जाएंगे और सरकार पूरी तरीके से गंबीर